नमस्कार, मैं हूँ पविता, बिग न्यूज में आप सभी का स्वागत हैं पुर्वी सिंबम जिले के सुदूर बढ़ते इलाचे बंगार राजी के बॉडर पस थे ग्रामी न या ओछ हलावा बहसूस कर रहे हैं पिछले तीन नुरे से उवी वारिश के कारण ग्रामी न इसकी तीक तहस नहीं सुची किये घरों में तीन फिट तक पाहीं गुज चुका है और कच्चे मखान द्वस्त हो गए देखे मादोपुर की गाउं की एक रिपोर्ट कहते हैं कि असली भारत गाउं में बसता है लेकिन क्या होगा जब हमारा गाउं ही सुकुन से न रहे हैं जी हां हम यह बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सरकारी पता दिखारियों के लापरवाही सवेदकों के ब्रष्टाचार और स्थानिय विधायकों द्वारा समस्याओं को नजर अंदाज करना ग्रामीरों को भारी पड़ रहा है जारखन और बंगाल राजे के सिमा पर बसे पूर्वी सिंभुंग जीले के बोडाम प्रखंड स्थेत माधोपूर गाउं के ग्रामीरों तीन दिन से वारिश से अस्थवेस्थ हो चुके हैं इस गाउं में तकरीर बंध तीन हजार के आबाधी नहीं वास करती है तीन दिनों से वारिश से यहां दरजनों घरों में तीन फिर तक पानी भर गया है यह तमाम घर मिटी के हैं कई घर तूट कर गिर चुके हैं और लोग खुले आस्मान के नीचे हैं यहां के लोग अपने अपनी घरों में रखे अनाज और अन्ने समानों के लिकर दूसरे स्थानों पर जा रहे हैं फिल हाल इनके पास भोजन भी नहीं है वही लोग अपने घरों बरतन के सहारे पानी बाहर निकालने के जुगत में जुटे हैं यहां के ग्राम प्रधान के अन यहां के ग्रामिंग बताते हैं कि आपकी सड़क बनने के बाद सड़क का ही पाने घरों में प्रवेश कर रहा है। कुछ ब्यवस्ता किया जाई तो यह सब के लिए बेतर होगा। पास सेटिंग है या पैसा है उन्हों को पास किया गया है। इसलिए अभ्यर्थिया मांग कर रहें कि इनके रिजल्ट को सारवजनिक किया जाए। जितने बच्चे शामिल हुए सबी का रिजल्ट सारवजनिक हो ताकी दूद का दूद और पानी का पानी हो सके। हाला कि अब इस मुद्दे को लेकर राजनितिक सरदर्मी तेज हो गई है। टाटा के दिहास में पहली बार हुआ जहां अप्रेंटिस एक्जाम के बाद इतना बड़ा धबबा लगा है। अब सवाल यह हुगता है कि टाटा कमपनी के आइस्दाग को थो पाईगी या नहीं। का सीधा आरोप है कि जो पिछले दिनों ऑनलाइन एक्जाम ली गई थी उसमें सरासर धंडली वही और उसका बहुत सारा प्रमाण उपलब्द है जैसे सुबह अगर 9 बाई से एक्जाम चल लुगा और 3 बजे तक अगर एक्जाम चल रहा है छे बजे तक ऑनलाइन चल रहा और किसी बच्चे ने तो पहली सब्ची डाल दिया वो भी यूटूब पे मजूद है उसका भी रिकोर्ड है इन लोगों के पाई क्यान धिमांड लेगा ये क्या मजस आ हुआ है कि पूरी महनत सहर्त तयारी कर भी और यह नहीं हुआ है आ हमारे यहीओ कि आ फिर से उग्जाम क्यंसर चल उंदे है तक इसारे बच्च बीक्च बीसंकर पूष्टों कि नागरीन की नागर सत्ता पक्ष द्वारा दिवरक्ष पर ऐसा आरोप लगाया गया ताकि उसे जेल हो जाए। आसुनेता ने सत्ता पक्ष पर आरोप लगाते में कहा कि ऐसा शड़ियन त्रेड नहीं करना चाहिए। आसुनेता पक्ष पर आरोप लगाते में पर आरोप को साज नहीं किया जाए। चलती रहती है। इसका मतलब या नहीं कि सत्ता पक्ष में बाठे लोग विपक्ष को जेल भेज़ते। इचले दिन राज के मानिय मुखमंत्री जी बच्पूरी महगवी भाषा के बारे में जो कहा था और उनके लोग में हमारे पाटी के घीला सहप्रबश का पक्षिवारी जी ने तुभी कुछ कहा था और जिसको ले करके गोलमुरी ठना में इनके उपर केस कर दिया है। कि दंगा भड़काने का जो भी आरोप लगाया है। आरोप एक समाजी कर्श करता के उपर इस तरह का बेभुनियाद आरोप नहीं लगाना चाहिए। जमशित्पूर में नगर निगम चुनाओ की तयारी शुरू हो गई है। इसी सिलसले में मानगो में नगर निगम चुनाओ की सरगर्मी तेज हो गई है। समस्याओं की जानकारी ली है। उन्होंने आश्वस्त किया है कि अगर वे चुनाओ जीतते हैं तो वे अपने छेत्र का हर एक समस्याओं को दूर करते वे विकास का कारें करेंगे। बीते देर शाम रोड नमबर 13 में जन समपर कभी हैं चला कर लोगों से समर्थन ट्राप किया। और जादा से जादा वोड देने की अपेल की है। मुद्दा ये हमारा कि हमारा बस्ती में बहुत समस्या है। रोट का नाली का लाइट का और जगा जगा में कचरों का अमबार है। ठीक है इसलिए जो हमारे बस्ती के लिए जो एक हम निरने लिए हैं कि हम वाट नमबर 19 से वाट कमिस्वर का इलेक्षन लड़ेंगे। के लिए टूनाँ नहीं सब्सक्रव मारे खिव करेंगे ट्रूण के लिए विरोत करेंगे lore नहीं हुआ तो जिहां स्के लिए विरोत करेंगे। और क्या-क्या मुद्दे हैं जनको लेकर आपशनाव लड़े हैं? जो लगता है कि जंता कि वो ये समस्या है वो दूर करेंगे आप Sमस्या बहुत है सर। पूरा बस्ती घूमिये समस्या है रोड नमबर 14 के नीचे, प्रोज 14 के नीचे, तेरा B के नीचे और तेरा A के नीचे पूरा समस्या है जाकर सरकार्ट वारा सोनव सोबरंद दो ती साड़ी योज्रा की शुरवात राजिस तरी रूप में की गए हेवन सोरेन ने इसका ओनलाइन उखाटन किया जमशेद पूर के रविंद्र भवन में भी इसको ले करके जीला स्तरीय कारेकरम का आयूजन किया गया जहां ओनलाइन मादेम से कार्मोखी मंत्री जोड़े रहे है वही जमशेद पूर में आयूजित कारेकरम में विधायक रामदास सुरेन, मंगल कालिंदी और समीर मुहनती के साथ जेले के उसुपायों समेथ तमाम आलाधिकारी मौजूद रहे इस दौरान तमाम अथितियों ने संगियूक तरुप से प्रथम चरण के चायनित लाभूकों के बीच साड़ी और धोती का वित्रण किया वैसे हिस योजना के तहट वर्ष में दो बार दस रुपे में धोती और साड़ी जन वित्रण प्रणाली के दुकानों में बीपीयल काड़ धारकों को उपलब्ध होगा मौके पर मौजूद अठितियों ने कहा राज्य सरकार कि इस योजना के मात्यम से अब गरीमों को राशन के साथ अवस्र भी उपलब्ध होगा पंठरी जी के दुआरा राज्य की उपराल धानी दुमका जिले से धोती साड़ी वित्रण योजना का सुभारम बेखिया गया है और इस योजना के तहते संपूर में राज्य के जितने भी राशन कार्ण थारी परिवार हैं परिवारों को एक धूती और एक साडी यलूंगी जो है वह हम लोगों को पीडिये स्टेलर के मातवन से बित्रक्तर ना है इसी योजना का आज सुभारन मानिय मुहंत्र के दौरा किया गया इसी योजना का मूल देश है कि बिलकुल जो अशाहय निशक्त परिवार हैं जो कि राशन पर डिपेंड करते हैं उनके तन पे कपड़ा भी उपलब शरकार बिलकुल करवा दे और इसी क्रम में पूर्वी सिमुन जिला में 4,36,000 परिवार हैं जो इसके लाभूप होने वाले हैं आज सौ परिवारों को हम लोगों ने यहां पर दोकम सरूप आमंत्रित किया जिसके कारण जंजीवन अस्वेस्थ हो गया है वही चार सल बार बिन्ना डैम के तीन फाटक खोले गए हैं उधर फाटक खोलते ही नीचले इलाकों में बाड़ की स्थिती उत्पन हो गई है हलाकि जिला प्रशासन ने डैम के आसपास के लोगों को उच्छ स्थान पर जान अगर बारिश लगातार हुई तो डैम फ्लो कर सकता है अपना नाम बद है ना रिचू सेंग आप अराम के ले रिचू सेंग बड़न यहां क्याता लग रहा है यह नजाना देखे बहुत अच्छा लग रहा है मैं फर्स टाइम यहां देख रही हो यह पहले मैं पटना में अब ही जम शेदपूर आई हो तो फर्स टाइम यह पार्ट तो फीन फुला हुआ देख रही हूं मैं बहुत अच्छा लग रहा है आज के लिए पसितना ही विद्धी उसके प्रुटीन को दीजे चाज़र धन्यवार